Hello everyone, welcome to PharmaRox YouTube channel PharmaRox के YouTube educational channel में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे बायो सुगांडरिल टैबलेट्स के बारे में तो हम सिखेंगे ये मेडिकेशन के बेजिक यूज के बारे में सभी को जानेंगे ये वीडियो लेक्चर के अंदर डेटेल में के यहाँ पर जो आप टैटल स्टाइड में देख रहा है कि बायो सुगांडरिल के जो एफेक्टिवनेस है तो वो पीठ दर्द में भी यूज होता है सरदर्द वगरा में भी ये मेडिकेशन यूज की जाती है फिर जो गठिया जो हम कहते है आर्थराइटिस के जो कंडिशन उसमें भी यूज किया जाता है और ऑस्टियो पोरोसिस के अंदर अस्टियो के काफी दुरबलता हो जाती है यह सब भी के अंदर यह medication use की जाती है तो जानते हैं इसके बारे में detail में कि उसका dose क्या होना चाहिए side effects क्या होते है और कैसे यह अपना काम करती है तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRox Thank you for being PharmaRox family अब डिटेटर यह फार्मा नलेज के साथ एकसेस कर सकते study material test series and video lecture साथ उसाथ disease and medicines related course PharmaRox के अप उपर तो अब आप सेके अलग-अलग दवायों के basic use के बारे में उनके dose, side effects, warning and contraindications वो भी एक साल तक सरल भासा में, affordable price में तो डाउनलोड कर लिजिए application PharmaRox के जो Android application है Google Play Store पे, Apple iPhone, FA App Store पे लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो आप समझे बायो सुगंडरिल टाबलिट्स के बारे में तो ये medication, S.A. class का medication हम कहिए सेकते कि जो enzymes है और उसके साथ उसके पास है anti-inflammatory action कि जो अलग-अलग class होते हैं medications के तो बायो सुगंडरिल जो है वो एक type का enzyme है और anti-inflammatory action है तो उसके अंदर कौन सा enzyme present है वो मैं आपको बताता हूँ तो seratio peptidase नम का enzyme जी है वो ये formulation के अंदर present है और उसके manufacture समझाने तो वो है Abbott Healthcare Private Limited की यहाप आप उसका label चेक करो Abbott का यहाप आप logo देख सकते हैं और यह उसका brand name हो गया बायो सुगंडरिल या हम हिंदी में भी यहाप लिखा है बायो सुगंडरिल 10 mg के tablet same यही tablet 20 mg की strength में भी available होते हैं यह एक anti-recoted tablet से कि जिसके अंदर 40,000 जितने units present होते हैं और seratio peptidase के और 20 mg का यह tablet यहाँ पर आप देख सकते हैं तो Abbott के बारे में मैं आपको बता हो तो Abbott Pharmaceutical या फिर Abbott Healthcare Private Limited एक American Multinational Medical Device and Healthcare Company है कि जिसका headquarters कहाँ पर है तो Abbott Park Illinois के अंदर United State के अंदर उसका present है आगे समझे तो Biosuganeral Tablet एक Prescription Based Medication है यहाँ पर आप देखो Red Line यहाँ पर लिखे हुई है लाल लकिर जिसको हम कहते हैं तो लाल लकिर का मतलब यह होता है कि प्रॉपर आपको Healthcare Providers के Prescription के साथ है अंदर Medical Supervision है प्रॉपर यूज़ करनी चाहिए और यहाँ पर RX भी आप जो है वो देख सकते हैं तो Prescription Based Medication हो गया यह RX Only Medication और यह एक Enzyme है कि जिसके पास Anti-Inflammatory Action है तो Anti-Inflammatory का मतलब यह होता है कि यह Medication लेने के बाद सूजन जो है वो कम होती है और सूजन के करन होने वाला जो पेन है उसको भी यह ट्रीट करेगा और साथ उसाथ जो Inflammation की जो Condition है सूजन की जो Condition है जो Swelling हो जाती है वगयरा को यह ट्रीट करेगा फिर यह Medication जो है वो बहुत सारे अलग-अलग Inflammation से जुड़े जो बीमारिया होती कि ऐसी बीमारिया के जिसके अंदर Center में सूजन है और सूजन के करण होने वाले अलग-अलग Disease and Disorder और उनके करण होने वाले दर्द को ठीक करने के लिए यह Medication जो है वो यूस की जाती है आगे समझते हैं कि Seratio Peptidase के हैं तो यह एक Enzyme है वो तो हमें पता चल गया पर यह Enzyme को जो Non-Pathogenic Bacteria होते है Enterobacteria कि जिसको Seratia E15 कहा जाता है कि जो Silk Worms के अंदर पाए जाते हैं तो उसमें से यह Seratio Peptidase Enzyme जो है वो Isolate किया जाता है और आगे उसके बारे में आपको और डीटेल बताओ तो यह जो एक Enzyme है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं Silk Worms जो होते हैं कि जिसको Bombics Mori कहा जाता है तो सबसे पहले 1916 के अंदर उनको Isolate किया गया था Bombics Mori की जो Silk Worm होते हैं उनके Intestine में से और यह जो Enzyme जो है वो Present होता है Silk Worms के अंदर कि जो Help करता है उनको जो Cocoon होते हैं उनको Dissolve करने में Help करता है फिर उसके ओपर और भी जो Studies वगड़ा होई और Research वगड़ा होई तो उसमें से आगे जो Seratia A15 Bacteria जो है कि उनके जो Cultures होते हैं उसमें से उसको Purify करके जो है जो है जो है वो Produce किया जाता है Seratia Peptidose के और उसके पास जब Anti-Inflammatory Action होने के करन अलग-अलग Medical Condition में Use किया जाता है जैसे कि Useful in Treatment of Painful Conditions कि जहाँ पे Center में दर्द है सुजन है तो इसी कुछ Conditions जैसे कि Back Pain मलब कि आपको जो पीठ के अंदर दर्द होता है या पे पीछे दर्द होता है कमर दर्द वगेरा जैसे होते है तो उसमें ये Medication जो यूस की जा सकती है Second हम देखे तो जो Osteo Arthritis की जो Condition की जो Normal जो हमारे Bonn और ये Rheumated Arthritis या फिर Osteo Arthritis की जिसको गठिया रोग कहते हैं वात रोग भी हम कहते हैं तो इसके लिए जिसके करण उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं कि काफी दूरबल हो जाते हैं काफी वीक हो जाते हैं हमारे Bonds तो ऐसे Condition में भी ये Medication यूज की जाती है Fibromioglia की Conditions में भी ये Medication यूज की जाते हैं कि जिसके अंदर जो हम कहें कि Musculo-Skeletal Pain कि Muscles के अंदर भी Pain हो रहा है Skeletons में भी Bonds को भी Point Pain हो रहा है तो वो Condition को ठीक करता है ये Medication की यहाँ पर आप देखो कि जो आपके Normal Bonds है और उनके अंदर रहा ये जो Joints होते हैं उसके ये Proper ये Sinovial Joints के जो Bonds के अंदर होते हैं अब वही पर जब किसी बिमारी के कारण सूजन हो जाती है तो इस तरह के Painful Condition प्रोडिस होते हैं जिसको Rheumatoid Arthritis के Simple गठिया रोग भी उसको कहा जाता है वात रोग भी कहते हैं तो Arthritis के इलाज में भी ये यूसपल की जाता है फिर जो इस तरह से हमारे Bonds healthy होते हैं और वो healthy bond आने आगे जाके Osteoporosis के कंदर कंवर्ट होते हैं मनलब कि ये bond काफी दुर्बल हो जाते हैं वीक हो जाते हैं कि यहाँ पी जो पोर है उसके compare में आप यहाँ पे देखो तो पोर जो है वो increase हो रहे है तो उसके करण bond जो है काफी पूरस हो जाते हैं और काफी वीक हो जाते हैं तो इसे condition में यह useful है फिर एक ऐसी condition कि जिसके अंदर pain होता है numbness feel होता है विल्दे के sensations कम होना tingling जैसा feel होना कि कमपारी आ रही है आपको और weakness feel होती है आपके हाथ या फिर आपके wrist के अंदर कि जहाँ पे आप गड़ी पहनते हैं या फिर आपका जो हाथ का बाकी जिसको medical terms के अंदर कहा जाता है carpal tunnel syndrome तो यह syndrome के अंदर जो लोगों को काफी वहाँ पे painful conditions produce होती है दर्द होता है सुजन होता है तो वो सभी को ठीक करता है यह medication फिर जो migraine headache होता है कि जो सरदर्द होता है और काफी migraine type का headache हो जाता है तो उसमें भी यह useful है tension के करण होने वाले headache को भी यह ठीक करता है kidney stone के दोरान जो आपको काफे pain होता है या फिर urinary tract के अंदर कई बार सुजन वगेरा देखने को मिलती है तो इसको भी कम करता है और pain को कम करता है यह biosugandril का tablet body pain में भी useful साबित होता है तो यह 10 ऐसे medical condition से कि जिसके अंदर यह basically जो है वो use की जाती है working के अंदर हम देखे तो main इसकी mechanism है anti-inflammatory कि anti-inflammatory के तोर पे यह सबसे ज़्यादा जो है वो अपनी effect देता है फिर analgesic मतलब कि pain जो है वो आपका कम करता है और fibrinolytic के तोर पे भी काम करता है antibacterial के तोर पे भी वो काम करता है तो यह medications क्या करते है specially regulate करते है inflammatory जो cytokines होते है और उनसके करण जो होने वाले जो issues है उसको कम करते है और यह क्या करता है cell additions को modify करते है जिसके करण जो inflammatory cells जो होते है उनकी effect कम होती जाती है जिसके करण आपका जो inflammation जिस side पे हुआ है वो दिरे दिरे कम होता जाता है आगे समझे तो इसके strength दो type की है 10 mg के strength में available है दूसरा 20 mg के strength में available है तो 2 strength available 10 mg and 20 mg तो यहाँ पे आप देखो उसके label के उपर schedule edge drug लिखा है कि warning लिखी है खास कि to be sold by retail on prescription of register medical practice मतलब कि आपको जब उसको retail में बेचनी है तो proper आपको prescription लेना है register medical practitioners का तो prescription के साथ है यहाँ पे red line भी आ गई तो proper precautions के साथ ही उसको use करने है तो 20 mg का यहाँ पे आप देख सकते है as well as यह 10 mg वाला container का seratio peptidase as per IP के Indian pharmacopi आपके standard के एगोड़ीटू बनती है abort का यहाँ पे आप लोगों देख सकते है और आगे समझे उसके dose के बारे में तो regular adult dose होता है seratio peptidase का 10 से लेकर और 10 mg जितना दिन में 3 बार तो अगर आप यह 10 mg वाला समझे के tablet यूज़ करते है biosuganril का तो आप जो है वो दिन में 3 बार जो है वो उसको ले सकते है maximum और 20 mg वाला यह रेते है तो आप दिन में 1 बार लेजे या फिर जदा से जदा उसको दो बार ले सकते है daily dose उसका होता है 15 से लेकर 60 mg जितना पर डे तो अगर conditions और जदा खराब है तो उस वक्त patient जो 20 mg के जो tablet है उसको दिन में 3 बार भी जो है वो ले सकते है पर जरूत पढ़ने पर especially ऐसे ही आदत लगाएगा आप lower dose से start करे और 20 mg को TID के वज़े 20 mg को BD दिन में दो बार ले उसके कि जिससे 40 mg जितना dose आपको दिन में मिलेगा और दो tablets के बीच में at least 20 mg का ले उसको कर रहे है तो 12 अवर का डिफरेंट रखिए और 10 mg का यूज़ कर रहे है और वो भी दिन में तिन बार तो 8 अवर का time difference जो है वो सभी dose के बीच में आपको रखना चाहिए कि जिसके दार से proper 24 hours के अंदर 3 dose जो हो patient ले सके फिर 2 गंटे के बाद लेना है आपको खाना खाने के बाद take it after 2 hours of meal मतलब कि जो खाना खाते हैं उसके 2 गंटे बाद लेनी चाहिए and एक से 2 week तक जो है आप ले सकते हैं and anti-inflammatory agent के तोर पे ये काम करेगा और up to 4 week भी आप उसको ले सकते हैं as a mucolytic agent आगे समझते हैं उसके कुछ side effect के बायस हो गनरिल क्या side effects कर सकते हैं तो कुछ लोग जो है वो nausea vomiting जैसा जो है वो feel करते हैं ये medications के लेने के बाद कि जैसे उल्टी हो जाना उबासी आना जीम अचलना जैसे conditions stomach pain कुछ लोगों को पेट में दर जैसे complications आते हैं skin के उपर कुछ लोगों को reactions हो जाती है अगर उनको इसकी allergy है तो ये खास ध्यान रखने के अगर किसे को allergy हो जाती है hypersensitity हो जाती है seratio peptidase से तो ये medications लेना बन करते कुछ लोगों को muscle and joint pain जैसा feel करते हैं poor appetite हो जाती है कुछ लोग cough के भी complain करते है and blood clotting कई बार आपका disturb हो जाता है ये medication के कारण तो ये कुछ उसके sad effect इसलिए जो rx only medication है कि अज अगर दूसरे medications काम नहीं कर रहे anti-inflammatory तब ये medication जो है वो prescribe की जाती है and अगर दूसरे medications से आपको allergy हो जाती है तो इससे आपको कोई problem नहीं होते तो ये medication जो है आपकी healthcare providers continue रखते है warning समझे तो ये medications को कभी भी blood thinners के साथ नहीं लेने के जिसे की warfarin and aspirin के जो हमारे खून को हमारे blood को पतला करने के लिए यूज किये जाते हैं तो उनके साथ ये medication कभी भी ना ले second अगर आपको blood clotting related problem है तो ये medications ला ले because seratiopeptidase क्या कर सकता है blood clotting के अंदर disturbance पैदा करता है तो अगर आपको ऐसे problem है clotting related तो कभी भी biosugandril को use ना करें तिसरी condition कि अगर आपके कोई surgery plan है कि कोई भी surgery आपके plan की गई है तो at least उसके 2 week पहले ये medication को लेना बंद कर दे कि for example आपकी surgery समझो कि 28 तारिक को है तो उससे at least 2 week पहले मतलब कि 7 तारिक से ही उसको लेना जो है वो बंद कर दे कि उसके बाद जो 2 week आने वाले है कि 7 या फिर 14 तारिक के बाद उसको जो है वो लेना बंद कर दे अगर surgery होती है तो तीसरा हम देखे तो seratiopeptidase जो है वो interfere करता है blood clotting के साथ तो ये आपको खास द्यान रखने के surgery के 2 week पहले बंद कर दे and increase करवा सकता है bleeding surgery के दौरान भी और surgery के बाद भी तो इसके कारण उसको surgery के 2 week पहले से ही लेना बंद कर देनी चाहिए तो इस तरह से जैसे हमने ये biosugandril के बारे में सिखा seratiopeptidase के बारे में सिखा सीके और ऐसे ही बहुत सारे medications के basic use उनके dose, side effect, warning seralbasa में एक साल तक affordable price में farmerox के mobile application के उपर कि जहाँ पे उसके access कर सकते PDF को, PPT's को and video lectures को affordable price में तो कर आपके पास android phone है तो android app download कर रहे iphone user app store से ये number पे whatsapp करके भी आप जो है वो link पा सकते है course की और directly android app download कर सकते है google play store पर से app store पे भी मिल जाएगी links हमने जो है वो description box के अंदर दे दिये तो description box जरूर से चेक करे, good luck and all the best के लिप यूम है जो है और प्हाफे बहुत नहें है नहें जो कर लिए